हलो एंड वेल्कम तो पेनलम वीडियो, पेनलम वीडियो पे आपका स्वागत है, आज हम पढ़ेंगे डेली कारंट अपरस अफ्टेंबर 2020, तो काईस जल्दी से से सेशन को जॉइन कर लीजे और कुशिश करिए कि जादस जादस लोगी से सेशन से जुड सकें, यह हमारा बा अपरेश रावर, बहुत ही फेमस आप्टर है, आपने काफी मूवीज देखी होगी इनकी, इनको चेय परसेन अपॉइंट कर दिया गया है हम नाशन स्कूल ऑफ ड्रामा, और उन्होंने चो अपना करियर है, उसके शुरुवात गुजराती थेटर से की थी, और उसके को सभी को सभी को सब्सक्राइब देखे शुरुट देखे शॉटल ऑफ लिए अवर्ट ऑबएगी वल्टाइब अपना की व्याल ऑफ प्यूति और इरष फिर लेड्गा है, साथ ही उनको दोरजाद चोदा में, पादमिश्री भी तवैं आगिया है, पादमिश्री से जो है MPB रह चुके हैं, इनसे पहले रत्तन थीयम जो थे, जो वेटरेन एक्टर है थे, उन्होंने जेए परसन आफ एनस्डी ऐस सर्व किया, फम 2013 तो 2017, और पिछले मन्त भी नाशनल स्कूल आफ ड्रामा न्यूस में था, क्योंकि जो लॉंगे सर्विंग डारेक्टर थे एन अंस्कृती मंत्राले यानि की मिनिस्ट्य आफ कर्चिर के अंतरगत है ही है, इस दा प्रीमेर ट्रेनिंग इंस्ट्यूट फॉर थेयेटर एंड इस दा ओनली वन उप इस काइन इंडिया में अपनी तरह का एक मात्र भारत में संस्थान है, इस पी लोकेशन कहाँ पर है, न में 1959 में सेट अप किया गया था संगीत नाटक अकाडमी के दुआरा लेकिन 1975 में ये एक इंडिपेंडेंट स्कूल बन गया, करेंड डरेक्टर कौन है, नाश्र स्कूल ओ ड्रामा के सुरेश शर्मा है, और अभी चेर परसें कौन बन गया है, परेश रावल बन गया है, अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है, उन्हें पदमिश्री से समानित के स्वर्ष किया गया था, 2014, 2015, 2016 and 2017, तो क्या होगा इसका सही आंसर, जल्दी सी कमेंट करके बताईए, और गरेक्ट आंसर अप्शन है, that is 2014, next is a P7 Heavy Drop System that can para-drop military stores up to 7 tons weight class from IL-76 aircraft has been made by DRDO, तो DRDO की दुआरा P7 Heavy Drop System, जो IL-76 विमान से 7 tons भारवर्ग तक के सैने स्वर्ष को गिरा सकती है, उसे रक्षा, अनुसंधान और विकार संगठन दुआरा बनाया गया है, और इसको इंडिया नामी में इंड़क भी कर लिया गया है, इस system में एक platform है और एक specialized parachute system है, जो platform है, वो aluminum ये steel alloy का बना है, जबकि जो parachute है, वो multi-state system है, जिसमें 5 main canopies है, 5 brake shoots है, 2 auxiliary shoots है, और एक एक extractor parachute है और यह जो system है, इसको 100 पृतिशक जो है सुदेशी संसादनों से बनाया गया है, तो इसलिए भी ये काफी important है, DR2 के हम बात करें तो it works under the Ministry of Defense तो Defense Research and Development Organization रक्षमन्तार के तहत काम करती है और इसका जो गठान इसकी जो स्थापना 1958 में हुई थी when the Defense Science Organization was combined with Technical Development Establishment of the Indian Army and the Directorate of Technical Development and Production Chairman कौन है? जी सतीश रेडी है Headquarters कहां पर इसके? New Delhi में located नहीं आगे चलते हैं Let's see a question P7 Heavy Drop System Recently developed by DRDO and para-drop military stores up to 7 ton weight class from DASH DRDO दुआरा हाल ही में विक्सित किया गया P7 Heavy Drop System निमिन लिखेत में से किस विवान से 6 ton हर वर्ग तक की सेने सामगरी को गिरा सकता है C-17 aircraft, IL-76 aircraft, Dawnier और Boeing 737-200 क्या होगा इसका सही answer? चल्दी से बताईए The correct answer will be option B, that is IL-76 aircraft The next is Ministry of Home Affairs has provided Y-plus category of CRPF security to actors Kangana Ranaut Usually जो VIP security है, वो जो है जो भी government में important position hold करते हैं सुसाइटिय में कुछ महतुपूर्ण स्थीतिया पद पर रहते हैं उनको जो है VIP security दी जाती है लेकिन अगर कुसी individual को वे सेंटी गर्मेंट में अपूफ किया है कि इसको इस लेवल की security चाहिए तो बहार पर जो final decision होता है, Ministry of Home Affairs का होता है कि वो security प्रवाइड की जानी चाहिए, नीच की जानी चाहिए after receiving the inputs from intelligence agencies जैसे की intelligence bureau, RAW इन सब से input लेकर उसके बाद Ministry of Home Affairs तै करती है कि किसी भी एक वेप्ती को इस तरह की security है वो दी जाए या फिर नहीं दी जाए अभी जो VIP security है, इसमें 6 categories होती है, 6 levels होती है अगर X level की X category की security दी जाती है यानि कि इसको individual को one gunman protection दिया जाता है यानि कि एक बंदूपतारी सुरक्षा दी जाती है अगर हम Y की बात करें, तो Y category में one gunman होता है mobile security के लिए और one plus four on rotation होते है static security के लिए Y plus security की बात करें, जो कि कंगनर रनौत को दी जा रही है उसमें two gunman plus four on rotation mobile security के लिए और one plus four on rotation residence security के लिए यानि कि टोटल ग्यारा यहाँ पर security personnel जो है, वो उनकी security के लिए लगाए गए Z में क्या होता है, six gunman होते है mobile security के लिए और two plus eight होते है residence security के लिए Z plus में 10 security personnel होते हैं mobile security के लिए और two plus eight होते हैं residence security के लिए इसके लावा एक special protection group होता है जो सरफ प्रधान मंत्री और उनके जो ततकाल परिवार के सदसे होते हैं उनको protection दी जाती है special protection group के दुआरा अब ये जो different kinds की security cover जो है जो इसमें provide की जाती है जैसे की residence security निवास की शुरक्षा, mobile security, office security और साथी interstate security तो अलग-अलग तरह की security भी provide की जाती है various categories भी जो state police होती है ये provide करती है residence security जबकि जो mobile security है उसको कौन provide करता है Central armed police forces of India के द्वारा वो provide की जाती है जिसमें CRPF हो सकता है, BSF हो सकता है ठीके armed forces के जो भी लोग होते हैं वो यहाँ पर mobile security provide करते हैं तो I hope आपको ये clear हो गया होगा कि क्या security के levels होते हैं और कौन-कौन किस type की security जो है provide की जाती है आगे चलते हैं वोग, let's see a question Which of the following categories of security cover includes 2 gunmen plus 4 on rotation for mobile security and 1 plus 4 on rotation for residence security सुरक्षा कवर की निमिनेकित श्रेडियों में से किसमें mobile सुरक्षा के लिए 2 gunmen और rotation पे 4 तथा निवास सुरक्षा के लिए 1 और rotation पर 4 शामिल हैं Y, Y plus Z and Z plus जल्ली से बताएए क्या होगा इसका सही आंसर Guys comment करते रहिए सही आंसर The correct answer is option B that is Y plus Moving forward A proposal to construct Munger, Bhaagalpur, Tirpati and Khalgaon concrete road on NH80 in Bihar has been approved by road, transport and highways minister Nitin Gadkari तो बिहार में NH80 पर Munger, Bhaagalpur, Tirpati, Khalgaon concrete road बनाने के लिए concrete सड़क बनाने किया जो प्रस्ताव है उसको मर्जोरी दे दी गई है And the work on this road it will start in the next 3 months और इसमें 20 करोड rupees जो है उनको release किया जाएगा immediate repair work के लिए NH80 की बात करें हम National Highway 80 की तो ये मुकामा से जो है फरका को जोडता है मुकामा बिहार में और फरका West Bengal में है और ये बिहार जारखंड और West Bengal से होकर गुजरता है Let's see a question Road Transport and Highways Minister Nitin Gadkaree has approved a proposal to construct Munger-Bhagalpur-Tirpati-Khalgaon Concrete Road This road is on which of the following National Highways सड़क परिवाहन और राजबार मंत्री नितिन गड़करी ने Munger-Bhagalpur-Tirpal कहलिया concrete सड़क बनाने की प्रिस्ताव को मुजूरी दे दी है ये सड़क जो है ने मिलने के इतने से कौन से National Highway पर है National Highway 35, National Highway 49, National Highway 60 and National Highway 18 ज़दी से comment करके बताईए very easy correct answer is option D that is National Highway 80 next is an agreement on the reciprocal provision of supplies and services has been signed between the armed forces of India and the cell reference forces of Japan भारत के शशस्त बलो और जपान के आत्मरक्षा बलो के बीच आपूरती और सेवाएक के पारसपरिक प्राधान पर एक समझोहते प्रहस्ताक्षर किये गए है और इस agreement के कारण जो forces है इंडिया और जपान की उनके बीच में जो है सहोग बढ़ेगा, cooperation बढ़ेगा और साथी साथ जो interoperability है वो भी बढ़ेगा जो इंडिया और जपान के प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने टेलिफॉनिक conversation किया और जो मुंबई एहमदबाद High Speed Rail Project है जो साइन हुआ था अंडर इंडिया जपान स्पेशल स्ट्राटेजिक और ग्लोबल पार्टरशिक के अंतरगर्द उसके स्टेटस को भी रिवी किया उस प्रियुजना की संक्षा भी की Cell Defense Forces of Japan is the force with the world's 5th largest military budget तो अगर पुरे वर्ल्ड की बात करें तो 5th largest military budget जो है वो जपान की Cell Defense Forces का है और वर्ल्ड में 5th most powerful military force भी यही है Armed Forces of India की बात करें इस the force with the world's 3rd largest defense budget and it is the world's 2nd largest military force दूनिया अबकी दूसरी सबसे बड़ी संदे शुक्ती है जपान के हम बात करें तो it is an island country which is located in the North West Pacific Ocean तो यहां पर आप location देख सकते हैं North Pacific Ocean नौर्थ वेस्ट में जपान लोकेटेड है जपान की जो क्यापिटल है वो तोक्यो है और इसकी जो करदसी है वो जैपनीज एन है यह अपना जो बाडर है यह Sea of Japan Sea of यहां पर अकरस तक ऊपर है और साथ ही इधर East China Sea के साथ जो है शेयर करता है और इसमें काफी जो है famous cities है यह आपर ठीक है जैसे की Nagoya नगया प्रोटोकॉल आपने सुना होगा यह नेक्स्ट जो है Kyoto प्रोटोकॉल आपने सुना होगा एक Hiroshima Nagasaki पर बॉम गिराए गया तो World War 2 के दौरान यह दो सीटीज तो यह सारी जो है काफी न्यूज में रहती है सेंडाई framework भी आपने सुना होगा तो इस तरह के जो भी agreement साइन होए थे जपान में तो उसके लिए यह प्लेस जो है important है आगे चलते हैं let's see a question agreement on reciprocal provisions of supplies and services has been signed between armed forces of which of the following countries ने मिले कितमे सी किस देश के शेशस्तर बलों के बीच आप बूरती और सिवाओं के पारस्परी प्रावधान पर समझोधे किया गया India and Japan, India and Australia, India and US, India and France जल्दी सी कमेंट करके बताईए what will be the correct answer the correct answer is optionally that is India and Japan moving forward next is the catalyzing innovation entrepreneurship and incubation report has been launched by Department of Science and Technology secretary so this catalyzing innovation entrepreneurship and incubation जो report है इसको launch कर दिया गया this report is an assessment of national science and technology entrepreneurship development board NSTEDB DST efforts in promoting innovation and entrepreneurship through its technology business incubation program so यह जो report है यह assessment है NSTEDB का उसके efforts क्या थे in promoting innovation and entrepreneurship उसकी एक scheme थी जो प्रोग्राम है टेक्नोलोजी बिस्मेस इंक्रिबेशन के द्वारा तो TBI की इसका component है यह एक नीधी प्रोग्राम का component है जो नीधी प्रोग्राम है जो नीधी प्रोग्राम है that is national initiative for developing and harnessing innovation इसको जो इसको किया गया था NSTEDB के द्वारा 2016 में और इससे innovation को promote करने में काफी जो है अपना योगदान दिया है नीधी has components like प्रियास promoting and accelerating young and aspiring technology entrepreneurs EIR that is Entrepreneur in Residence program तो इसके बारे में हमने जो है कुछ दिन पहले पढ़ा था यह launch किया गया था Entrepreneur in Residence इसका brochure launch किया गया था तो यह नीधी का एक component है ऐसे ही प्रियास जो है भी नीधी का स्कीम का एक component है रिपोर्ट में बताया गया है कि 1992 intellectual property rights जो हम प्रीड किये गए है 3681 start-ups they have been nurtured through 143 incubators created by Department of Science and Technology and during this COVID-19 pandemic NSTEDV has taken the initiative called Center for Augmenting War with COVID-19 Health Crisis coverage करके जो एक scheme है जो पहल है वो शुरू की गई थी NSTEDV के द्वारा NSTEDV it was formed in 1982 और इसके अंतरगत काम करता है क्योंकि Science and Technology से related है तो यह Department of Science and Technology के अंतरगत काम करता है चले हम लोग question देख लेते हैं What is the title of the recently released report assessing the National Science and Technology Entrepreneurship Development Board NSTEDV Department of Science and Technology efforts in promoting innovation and entrepreneurship हाल ही में जारी की गई राश्य विज्ञान और प्रद्विक के उद्यमिता विकास बोड़ के नवाचार और उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए प्रयासों का आक्रून करती ही report का सिल्षक क्या है Catalyzing, Innovation and Entrepreneurship, Catalyzing, Innovation and Incubation, Catalyzing, Entrepreneurship and Incubation, Catalyzing, Innovation, Entrepreneurship and Incubation So the correct answer will be option D Moving forward Next is a methanol plant has been started at Trombe Unit of Rajshri Chemicals and Fertilizers Limited राष्ट्री रसायन और Ubrit Limited RCF की Trombe IKai में Methanol से यहतर शुरू किया गया है इससे पहले RCF जो है वो इंपोर्ट कर रहा था Methanol को लेकिन अब वो अपना पूर्ट जो है Methanol जो है प्रियूस कर सकता है इस newly started plant में Methanol का इस्तिमाल जो है Pharmaceuticals, Pesticides और Dye Stuff जैसी चीजों को production में काम आता है RCF has also increased the production of its popular fertilizer named Sufala तो Sufala जो एक fertilizer है यह RCF दौरा जो है बनाया जाता है उसकर जो production है उसको increase किया गया RCF की दौरा by 17.3 in August 2020 RCF की हम बात करें तो it is PSU under the Ministry of Chemicals and Fertilizers कुकि इसकी full form ही है राश्टी Chemicals and Fertilizers Limited It is India's fourth largest producer of fertilizers इससे पहले top three producers कौन-कौन से है Coromandel International, National Fertilizers Limited and Gujarat State Fertilizers and Chemicals Limited इसकी दो manufacturing units है which are located at Trombe, Mumbai and Thay-Rai-Garh district in Maharashtra Let's see a question राश्टी Chemicals and Fertilizers Limited has been started has started a methanol plant at Dash राश्टी रसायन और उग्रक Limited ने हाल ही में methanol सेहतर कहार पर शुरू किया है थाई, चूना भटी, Trombe and Dahisar क्या होगा इसको सही आंसे, चिल्दी से बताइए The correct answer is option C, that is Trombe Moving forward India Post, under the Department of Post has launched a 5-star Villages Scheme in which all poster products and services will be made available at village level तो India Post ने जो है एक scheme launch किया, जिसका नाम है 5-star Villages Scheme, इसमें क्या होगा जितने भी poster products है और जो भी services है वो सभी village level तक पुचाई जाएंगी गरामीम सतर तक पुचाई जाएंगी और poster products and services will be marketed and publicized at the village level under the scheme तो इस scheme के अंतरगत क्या होगा जितने भी poster products and services होगी उनकी marketing की जाएगी और उनको publicize किया जाएगा village level पे जो scheme है इसको जो है pilot business पे launch किया गया महराष्ट में अब इसको पूरे भारत में implement किया जाएगा depending on the experience in महराष्ट यह scheme जो ही पूरे महराष्ट को cover करेगी और during the current financial year the scheme will cover 50 villages in each district identified by regional offices इसमें क्या होगा ग्रामीन डाक सेवक्स की जो है पाच ग्रामीन डाक सेवक्स की टीम मनाई जाएगी जिसको headcon करेगा branch postmaster head करेगा concern branch office का इस scheme के implementation के लिए the team will be assigned a village for the marketing of all product saving and insurance schemes of the department of post जो team है उसको assign किया जागा एक village मालता कि वो जितने products है जितने भी schemes है department of post team उसकी marketing कर सके और जो chief postmaster general है वो जो है scheme की progress को मतली review करेगा अगर कोई village जो है universal coverage कर लेता है चारो scheme का जो यह list दी गोई है उसमें से तो उस village को 4 star मिलेंगे अगर 3 कर पाएगा तो उसको 3 star मिलेंगे और इसी तरह सी stars जो है वो दिये जाएंगे अब कौन-कौन स्कीम कवर्ड है इस 5 star स्कीम में सबसे पहले है saving bank account, recurrent deposit accounts NSC, national saving certificate and KVP certificates next is sukhanya samvidhdi accounts TPF accounts funded post office saving account linked India post payment banks account then postal life insurance policy and rural postal life insurance policy प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजन अकाउंट और प्रधानमंत्री जीवन जोती बीमा योजन अकाउंट तो इस मेच से अगर 4 लागू करता है कुल तो वहाँ पे उस village को 4 star देंगे अगर 3 हुई तो 3 देंगे अगर 5 कर ली तो 5 star देंगे इंडिया पोस्ट की हम बात करें तो इट वस फॉर्म डेल ऑक्टूबर 1854 पाई लॉर्ड डलहाउस इसके हेड़कॉर्टर्स न्यू डेली में लोकेटेड है और इस सबसेड़ी है Ministry of Communications की चलिए इससे जोड़ा प्रशन दिख लेते हैं इंडिया पोस्ट 5 star village scheme will be launched on a pilot basis and dash. इंडिया पोस्ट की 5 star village योजना pilot अधार पर कहां शुरू की जाएगी अंदरप्रदेश, महराश्र, करनातका and Kerala जन्दीस कमेंट करके बताएए गाइस कमेंट करते रहिए वीडियो को like करिए, share करिए कोई भी डाउटी कमेंट बॉक्स में मेंचन करिए the correct answer is option B that is Maharashtra moving forward, the Department of Science and Technology felicitated Professor Kleampuddhi Radhakrishna Rau that is Siya Rau the living legend of statistics on his 100th birthday, तो उनके सौवे जनम दिन पर उन्हें सम्मानित किया गया Department of Science and Technology के दुवारा, इससे पहले उनको पदम विभूशन से समानित किया गया था 2001 में Siya Rau has set up Siya Rau Advanced Institute of Mathematics, Statistics and Computer Science He was also awarded the U.S. National Medal of Science and was described as a living legend by American Statistical Association तो उनको U.S. National Medal जो है Science का वो भी जिरिया गया था Moving forward, let's see a question who has been felicitated by Department of Science and Technology on his 100th birthday विज्ञान और पुद्योगी की विभाग दुआरा उनके सौवे जन दिन पर किसी समानित किया गया है दमराजू रागम राओ सिदानी भासकरा राओ कल्याम पुर्दी रादकृष्न राओ चिंतामनी नागेश रामचंडर राओ जेजी से कमेंट के बताएं क्या होगा इसके सरी answer? the correct answer is option C moving forward Sarodh Ports Society for affordable redressal of disputes Ports has been launched and this was launched by Ministry of Minister of Shipping and Sarodh Ports have been set up under the Society's Registration Act of 1816 the aim of this Sarodh Ports is to resolve क्यों किस मिलिका Society for affordable redressal of disputes तो ये एक dispute resolve करने में help करेगा in the affordable timely and fair manner and enrich the dispute resolution mechanism with the panel of technical experts as arbitrators तो इसमें क्या होगा कि व्याद के समाधान के लिए जो है यहाँ पर पैनल नीउट किया जाएगा इस पैनल में काफी technical experts होगे जो की मध्यस्तता करेंगे members from Indian Port Association and Indian Private Ports and Terminal Association are part of Sarodh Ports तो जो भी Indian Port Association और Indian Private Port and Terminal Association के सदर से हैं वो Sarodh Ports का हिस्सा होंगे similar to Sarodh Ports जो एक Sarodh Roads करके भी जो है available है हाइवे सेक्टर के लिए जिसको NHGI यानि की National Highway Authority of India ने सेट अप किया था Sarodh Ports was envisaged in amendments in the Model Concession Agreement approved by the Cabinet in January 2018 जमें 2018 में Cabinet द्वारा अनमोनित model रियात समझवाते में संशोधन में Sarodh Ports की परकटना की गई थी और फाइनली यह उसको launch कर दिया गया है So let's see a question Recently launched Sarodh Ports affordable residual redressal of disputes Ports consists of which of the following हाल ही में launch किया गया Sarodh Ports ने मिलने कितमे से किस्से मिलकर बना है Indian Ports Association and Shipping Corporation of India Indian Ports Association and Indian Private Ports and Terminal Association Indian Ports Association and National Shipping Board Shipping Corporation of India and National Shipping Board जंदी से बताई क्या होगा इसको सही answer The correct answer is option B Next is The world's largest digital camera clicks its first 3200 Megapixel digital photos दुनिया के सबसे बड़े digital camera ने पहले 3200 Megapixel digital photo लिये है और यह अब तक एक shot मिली आ गया जो है सबसे बड़ा photo है The size of the images is such that it will require 378 4K Ultra HD TV screen to display a single picture in full size तो इसमें छवियूक आकार ऐसा है कि इसमें पून आकार में एकलचित पदिर्शत करने के लिए 378 4K Ultra HD TV screen के अवश्रकता होगी जो camera है इसको कहां पे install किया जाएगा the Rubin Observatory जो चिले में है वहापन इस्टॉल किया जाएगा जहां पे यह जो इन पनारमिक images प्रिडूस करेगा Southern Sky की This camera will help scientists in understanding how galaxies have evolved over time and the ministry is related to dark matter and dark energy तो जो भी यूनिवर्स से related जो भी mysteries है ठीक है या फिर कैसे ही जो galaxies है कैसे समय के साथ यह camera काफी help करेगा The data will be fed into the Rubin Observatory a collection of galaxies and motions of astrophysical objects तो data को Rubin Observatory में जो है feed किया जाएगा The camera is expected to be ready by 2021 before being installed in Chile तो चिले में install होने से पहले यह उमीद है कि 2021 तक यह camera जो है कूल तरह से त्यार हो जाएगा Moving forward Let's see a question What's largest digital camera will be installed at Rubin Observatory Where is Rubin Observatory located? विश्का सबसे बड़ा digital camera Rubin Observatory में स्थापित किया जाएगा Rubin Observatory कहां से थे? Peru, Bolivia, Chile and Argentina जल्दी से के मैं कर कि बताई ही सही answer Very easy The correct answer is option C that is Chile Next is an MOU has been signed between the Puducherry University and National Institute of Ocean Technology and the MOU has been signed to exploit marine living resources using the latest deep exploration methods of N.I.O.T. and expertise of Puducherry University तो N.I.O.T. की जो नभिंतम घहरे समूद्र अन्वेशन विद्यों और Puducherry विश्दाली की विश्चता को प्योग करके समूद्री जीवित संसाद्रों का दोहन करने के लिए समझोंतागा पनकर अस्ताक्षर किये गए है जो Puducherry University है उसकी अलगलग fields में काफी expertise है जैसे microbiology, biotechnology, marine biology और metagenomics National Institute of Technology की बात करें तो इस अन autonomous institute under the Ministry of Earth Sciences यह 1993 में established रुआता है इसके headquarters चैनाई में है and it aims to develop indigenous technologies ताकी जो भी problems है related to exploitation of living and non-living resources in the EEZ यानि exclusive economic zone of India उसमें यह help कर सके and EEZ के हम बात करें तो यह जो कोई भी country का EEZ होता है यह अगर country का यह border है ठीक है तो यहां से 200 nautical miles तक जो भी region होता है यह किसी भी country का EEZ होता है exclusive economic zone होता है let's see a question recently NMOU to exploit marine living resources has been signed between Puduchari University and the National Institute of Ocean Technology where is N.I.O.T. located हाली में पुभुचरी विश्वदाले और राश्रे महसागार प्रदोगी की सहस्थान की बीच समुद्र जीवत सहसादनों के दोहन के लीग समझोते पर हस्ताक्षर की गए है N.I.O.T. कहां इस्ते थे उने, चैन्नाई, कोची और तिरवन दंपुरंग जदी से बताएं क्या होगा इसका सही answer very easy where is N.I.O.T. located the correct answer is option B that is Chennai next is a three member export committee or a panel has been constituted to assist in evaluation of relief to bank borrowers bank उधार करताओं को रहत के मुल्यांकन में मदद करने के लिए सरकार द्वारा एक तीन सदस्य विशेशंक्या पैनल जो है गुगठित किया गया है और इस पैनल के जो head है जो chairman है वो कौन है former CAG राजीव महरशी है और यह जो पैनल है यह बताएगा कि क्या जो impact रहा है interest waiver का जो लोगों को provide किया गया है borrowers को दिया गया है और साथ ही जो COVID-19 के दौरान जो meritorium दिया गया था जो जूप दी गई थी तो उसका भी क्या लाब हुआ है यह सारा बताएगा और यह अपनी recommendation भी देगा कि कैसे financial constraints जो है जो वित्य बादा है उनको कैसे कम किया जा सकता है इस पर भी यह जो है अपना suggestion देगा और एक हाफते में यह पैनल जो है अपनी report को summit करेगा चलिए हम लोग से जोड़ा प्रशन देख लेते हैं जल्दी से बताएगे कमेंट करकी क्या होगा इसके सही आंसर और प्रशन को सब्सक्राइब करिए और पैल आइकन को जुरू प्रेस करें नोटिफिकेशन के लिए और यूह हमारे साथ जुड़े रहिए अल्दी बेस्ट थैंक यू सो मुछ